Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
वैश्विक महामारी कोरोना वायरस संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कोई भी खतरा नहीं उठाना चाहते हैं। कोरोना संक्रमण के कारण सूबे में सावन में कांवड़ यात्रा पर लगातार दूसरी बार प्रतिबंध लगाने के साथ ही योगी आदित्यनाथ सरकार ने muharram पर ताजिया जुलूस की अनुमति भी नहीं दी है। muharram 10 अगस्त से शुरू हो रहा है और दसवीं पर ताजिया जुलूस भी निकाला जाता है। इस बार दसवीं उन्नीस अगस्त को है। CM Yogi आदित्यनाथ का सभी अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश है कि कोरोना वायरस का संक्रमण किसी धर्म, पंथ या मजहब को देखकर प्रभावी नहीं होता है। इसी कारण muharram पर ताजिया जुलूस को निकालने की अनुमति न दे। देश के अन्य राज्यों की तुलना में उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस के प्रभावी नियंत्रण के बाद प्रदेश सरकार किसी भी पर्व या अन्य बड़े आयोजनों की अनुमति देकर कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती है। प्रदेश के 10 जिले वर्तमान समय में कोरोना संक्रमण से मुक्त, ऐसे में सरकार कोई भी जोखिम नहीं उठाना चाहती है। प्रदेश सरकार ने सावन के महीने में कांवड़ यात्रा पर प्रतिबंध लगाने के बाद muharram में ताजिया जुलूस को भी अनुमति नहीं दी है। CM Yogi आदित्यनाथ का निर्देश है कि प्रदेश में कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन का पालन करते हुए muharram बेहद सादगी और शांति से बनाया जाए, जिसके बाद पुलिस महानिदेशक मुकुल गोयल ने सभी पुलिस अधीक्षकों को muharram के मद्देनजर अपना दिशा निर्देश जारी कर दिया है। उनका निर्देश है कि muharram के दौरान कहीं पर भी किसी भी तरह की सशस्त्र हथियार का प्रदर्शन नहीं होगा। इस दौरान पुलिस को सभी जगह पर असामाजिक तत्वों के विरुद्ध निरोधात्मक कार्रवाई कर उन्हें और इंटरनेट मीडिया पर सतर्क दृष्टि रखने के निर्देश राजस्व विभाग के सहयोग से विवादित स्थल तथा मार्ग का निशानदेही करके समय रहे संतोषजनक निस्तांतरण करने के निर्देश भी हैं। प्रदेश में muharram 10 अगस्त से शुरू होगा और 19 अगस्त को दसवीं होगा। प्रदेश के डीजीपी मुकुल गोयल ने पुलिस अधिकारियों को धर्मगुरु शांति समिति के पदाधिकारियों व संभ्रांत नागरिकों से वार्ता कर उन्हें कोविड नाइन्टीन के दृष्टिगत धार्मिक आयोजनों को लेकर सुप्रीम कोर्ट व शासन के निर्देशों की जानकारी देने का भी निर्देश दिया गया है। प्रदेश के 10 जिले कोरोना संक्रमण से मुक्त हैं, इनमें कोई सक्रिय केस नहीं है। ऐसे में प्रदेश सरकार कोई जोखिम नहीं लेना चाहती है। पिछले दिनों कांवड़ यात्रा पर भी रोक लगा दी गई थी। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.